इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को, लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा वो जो रात को एंकर आते हैं और आपको नैशनलिजम का आधा पार्ट पढ़ाते हैं, उनकी निगाह से मत देखिए वो आपको इस देश की हकीकत से काट कर ले जा रहे हैं, एक ऐसे देश की दुनिया में जो है ही नहीं हमारा मुल्क सबसे खुबसूरत मुल्कों में से एक है, हमारे पास बुलेट ट्रेंड नहीं है तो क्या हुआ? हम धीरे भी चलते हैं, तो गले मिलकर चलते हैं, हमें जल्दी जल्दी में एक दूसरे को छोड़कर आगे नहीं बढ़ना वो जो चिंता है कि सारी ट्रेंड अच्छी हो जाए, वो बुलेट ट्रेंड के खिलाफ चिंता नहीं है वो चिंता ये है कि पहले सब का भला हो जाए ना, तो फिर कुछ लोगों के लिए कुछ ले आना तो उन्होंने बुलेट ट्रेन का विरोध करने वालों को भी देजरोई बता दिया 15,000 का टिकट खरीद के जपान में लोग चलते हैं उसाका से टोकियो के बीच में 15,000 का टिकट खरीद के तो ये आप ध्यान में रखिएगा कि इमेज जोका जा रहा है कॉर्परेट हमारा बड़ा कमाल का है उसने पहले मीडिया को नेताओं के यहां पहुँचाया नेताओं ने मीडिया को अपने पास रख लिया अब कॉर्परेट मीडिया तो खरीद लेता है कई तरह के चैनल लेकिन बोल वो भी नहीं पा रहा है वेचारा GST से परशान है उसका धंदा चौपट है बैंकों के खून निकल रहे हैं बह रहे हैं वो घाटे में दबे जा रहे हैं मरे जा रहे हैं कोई बोल नहीं रहा है क्या बात है भाई तुम भी डर गए तुम तो बड़े बड़े चैनल खरीद लेते हो किस लिए खरीदते हो डरने के लिए हमने डर में इतना निवेश नहीं देखा जब डर प्रोफिटेबुल हो जाए तो जनता को सतर्क हो जाना चाहिए क्योंकि इसमें उसका घाटा है फाइदा दो-चार लोगों का होता है तो वो डर को प्रोफिटेबुल बिजनिस बना रहे हैं और यहीं हो रहा है कि ना कॉर्परेट बोल पा रहा है ना जनता की आवाज पहुँच रही है और लोग सडकों पर अपने सवालों को लेकर खड़े हैं शिक्षा मित्रे रोज फोन करते हैं कि हम सवाल आख की संख्या में हमारी आवाज कोई नहीं उठाता है रोज रोते हैं बेचारे और अब तो सुनने को आ रहा है कि मुझे ही चलता करने का इंतजाम कर लिया गया है अभी वाटसअप पे आया कि मैं फोन कर रहा हूं कि बर्खा में मेरे लिए कोई नौकरी है यह हसने की बात नहीं है इस देश का महान लोकतंत्र अगर एक पत्रकार को नहीं बरदाश्ट कर सकता तो उसके लिए शर्म की बात है मैं गलत बोल सकता हूं मैं खराब बोल सकता हूं लगिन आपने अगर मेरी हत्या की कामना की है तो वो शर्म की बात है आपने मुझे उठा कर कहीं फेकने की कामना की है तो वो शर्म की बात है ये गांधी के देश में कभी नहीं हो सकता था जो गांधी अंग्रेजियों से लड़ते थे मगर उसे भी शत्रू नहीं कहते थे हम उस देश के हैं आप मेरा मजाक उड़ा रहे थे उस दिन वो सबसे शर्मनाक दिन था जब मेरा फोटो तरह तरह से ट्वीटर पर बना कर चलाने लगा किसी ने टिका लगा दिया किसी ने गेरुआ लगा दिया मैं पहनता हूँ भाई गेरुआ तुम पहना होगे तो थोड़ी पहनूँगा मैं पहनता हूँ आखो लोग पहनते हैं गेरुवा इस दिश में क्या आप वो भी एक दिन टीवी चैनल से तै होगा कि सब को गेरुवा पहना होगा वो तो हम पहनते हैं अपने अपने पूजाओं में और ये मजाग चल रहा था तो मैं यही सोच रहा था कि क्या एक अधना सा पत्रकार इतना म इतिहास नहीं पढ़ा और क्या आप हमेशा यह होता रहा है इसलिए होते रहने देंगे होते रहने दीजिए आपको लगता है कि आपको फर्क नहीं पड़ेगा फर्क आफी को पड़ेगा फर्क आफी को पड़ेगा जब आपकी आवाज पहुचने के हर रास्ते बंद कर द कि मैं यहां इस हॉल में आ रहा था तो किसी ने उसका टेक्स्ट मुझे वाटसब किया था कि अखवार अगर आलोचना नहीं करेंगे तो सरकार की आलोचना कौन करेगा सरकार की आलोचना करने पे बधाई मिलनी चाहिए यह इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि बाकी लोग नहीं करते हैं 99.5 दी मीडिया एक गोदी मीडिया बन गया है अब रोना रो रहा है कि जो एक परसेंट वो भी गोदी मीडिया है कमाल है साहब कमाल है सारा मीडिया खरीद के जेब में रख लो और दिन भर प्रोपेगेंड़ा हिंदू मुस्लिब एजेंड़ा चलाते रहो और कहो कि गोदी मीडिया दूसरी तरफ भी है तो नए नए तरक गढ़े जा रहे हैं आपकी आँखों में इमेज जोके जा रहे हैं मैं उमीद कर सकता हूँ कि मेरा समय खत्म हो रहा होगा लेकिन दो चार बातें यही है कि लोगतंत्र की लड़ाई को आप आउट्सोर्स मत कीजिए गांधी की तरफ सत्य के रास्ते पे चली क्योंकि हमारे देश में सच बोलने का एको सिस्टम नहीं है इसे हमें स्विकार कर लेना चाहिए और इस एको सिस्टम को हमने नहीं बनने दिया है जो भी जरा सा चलता है हम उसे पागल घोशित कर देते हैं जो इमांदार होता है कोई कलेक्टर आ गया वो ओनेस्टी से काम करता है उसी के रिष्टिदार बोलेंगे पागल हो गया यह दुनिया बदल देगा क्या अब तक आप जूट के साथ खड़े रहे हैं कुछ साल तक सच के साथ खड़े होने का प्रयास तो कीजिए हो जाएगा वो राजा हरिष्चंद्र की जो कहानी सुनाई जाती है कि वो बरबाद हो गया बने थे सत्यवादी चलने पुरा परिवार तहसन है सो गया अंत में उनके पास कुछ भी नहीं बचा ये कहानी इस देश में सुनाई जाती है राजा हरिशंद्र के लिए की पता है क्यों क्योंकि आप हमेशा डरे रहें और ये कहानी कौन सुनाता है पता है जो पावर में होता है गांधी ने ठीक इसका उल्टा किया गांधी ने सत्य के साथ प्रयोग किया और सत्य खुद को खुद प्रयोग किया लेकिन उस सत्य को अधिकांश जनता का हतियार बना दिया ये लो सत्य आज सीबी आई और जेल के डर से हमारा अपोजिशन भी नहीं बोलता और गांधी ने उस सत्य के दम पे लाखों लोगों को अंग्रेजों की जो डर का सबसे बड़ा कारखाना था अंग्रेजों का फैक्टरी थी अग डर की जेल उसमें ले आकर भर दिया गांधी ने कहा अपने भीतर जेल जाओ और अपने भीतर के डर से आजाद हो जाओ इनके पास टैंक है तोप है अपसर है कानून है सेलूलर जेल है सब है लेकिन जिस दिन तुम जेल जाने के डर से आजाद हो जाओगे बाकी आजादी मिल जाएगी ये गांधी का सत्य था गांधी ने इसी सत्य के लिए अपनी जिंदगी दी वो कहते थे कि सत्य की खोज में क्रोध, स्वार्थ, घिना, आदी, विकार, सभावत, छूटते जाते हैं अन्य था सत्य की प्राप्ति असंभव ही हो जाए सत्य की खोज में सफलता प्राप्त होने पर मनुष्य में प्रेम और घिना, सुख और दुख आदी के द्वन्दों से पूर्णता मुक्त हो जाता है मनुष्य और वो अपना पैमाना गांधी बनाते रहते हैं आप देखेंगे कि गांधी अंतिम मंतिम तक प्रियोग कर रहे हैं वो हारते हैं, वो अपने अहिंसा जब भारत आजाद होता है तो जिस अहिंसा को लेकर वो तीस साल तक प्रियोग करते हैं वो बिखर जाती है एक किताब सुधिर चंदर की गांधी एक असंभाव संभावना आप पढ़िएगा गांधी आखरी वक्त में फिर अकेले खुद को जुटाते हैं वो चाते थे 125 साल जीना लेकिन बाद में उनके जीने की इक्षा समाप्त होने लगती है और वो नुआ खली चल देते हैं तो जैसे आज ट्रोल होता है वैसे ही तब होता था कि बापू आप पहले बिहार क्यों नहीं जाते हैं बापू आप कलकत्ता में क्यों नहीं रुखते आप हिंदुओं के यहां क्यों नहीं रुखते आप मुसल्मानों के यहां क्यों नहीं रुखते तो दोनों तरफ के जो सामप्रदाइक लोग थे वो गांधी जी का ट्रोल करते हैं लेकिन गांधी क्या करते हैं उस ट्रोल के बादे हैं, क्या इसमें से निकलने का कोई रास्ता नहीं है रास्ता तो है दोनों में से एक जानवर ना बने जो निखिल डे कह रहे थे आखरी बात जो उनकी थी उस बात को समझे दोनों में से एक जानवर ना बने यही इसमें से निकलने का सीधा रास्ता है ये गांधी ने कहा था और वो पहचानते थे जब ये ट्रूल के जरीए किसी की हत्या पर उत्सों बनाया जाने लगा यहाँ वहाँ के तरकों से सवाल किये जाने लगे तो लोगों ने का कि हम तो ही थे भीतर से हम लोग सब communal थे बाहर आ गया है उसमें तो बाहर communal आए तो खराब लगे तो उसमें nationalism थोड़ा सा उपर से डाल दो उसमें मलाई तब भी गांधी जी कहते हैं कि जो बहुत हिंसा होने लगती है कि हम लाचारी से अहिंसक बने हुए थे मगर हमारे दिल में तो हिंसा भरी हुई थी अब जब अंग्रेज यहां से हट रहे हैं तो हम उस हिंसा को आपस में लड़कर खर्च कर रहे हैं हम आज भी उस हिंसा को आपस में लड़कर खर्च कर रहे हैं अपने भीतर की अहिंसा को पहचानिये उसमें बहुत शक्तियां हैं ये वो शक्तियां हैं जो इस मुल्क में बे पना मुहबबत भर देंगी इस मुहबबत के सहारे आप कम रोटी खा कर भी मुस्कुराएंगे जनरल क्लास में भी चलकर मुस्कुराएंगे तो हमारे आपस के विश्वास को आप कम मत कीजे मीडिया जो हिंदु मुस्लमान कर रहा है उसका एक खास मकसद है वो जब ये करता है तो उसकी जवाब दही है उससे वो खुद को मुक्त कर लेता है और वो सरकार की साथ उसके पाले में बैठने का उसके पास एक मौका होता है जब आजादी के समय में भी जो हमारे अखवार थे वो यही कर रहे थे तो गांदी जी ने लिखा था कि क्यों नहीं आती हमारे अखवारों में ये चीजें इतनी गहरी चली गई हैं कि अपने पराय की सामप्रदाइक भावना सामप्रदाइक अलगाओ जिससे विभाजन के बाद रास्टरवाद ने पैना कर दिया कि हमारे अखवार हमारी अपनी कर्टूतें नहीं चापेंगे हम अपनी कर्टूतें नहीं चापतें अपनी हिंसा को नहीं पहचानतें दूसरे की हिंसा को पहचान रहे हैं और ये सब जूट के आधार पर हो रहा है तो आप इन सब चीजों को समझेंगे हम जिस मीडियम से आते हैं उस मीडियम में घुन लग गया है तरह तरह के तरक ढून रहे हैं उससे कोई फाइदा नहीं है